Hello and welcome to Naukri study. स्वागत है आपका अपने यूट्यूब चैनल Naukri Study में। तो सरकारी और निजी कॉलेजों में अब बीएड कोर्स की फीस डेढ़ लाख रुपये। बीबीएमकेयू सिंडिकेट ने बीएड कोर्स में की साठ हज़ार की वृद्धि। ये कहाँ से सही है? स्टूडेंट्स को ऑनलाइन काउंसलिंग या फिर फिजिकल काउंसलिंग के पहले ये नहीं बताया गया कि फीस में वृद्धि की जाएगी। जब कैंडिडेट्स ने अपना कॉलेज अलॉटमेंट करवा लिया यूनिवर्सिटी में और अब यूनिवर्सिटी के द्वारा ये फीस में बढ़ोतरी की जा रही है मनमाने ढंग से और बेतहाशा वृद्धि। वृद्धि पाँच दस हज़ार, दो चार हज़ार, पंद्रह बीस हज़ार तक की जा सकती थी, लेकिन यहाँ साठ साठ हज़ार की वृद्धि की जा रही है। नब्बे हज़ार तो फी था ही और साठ हज़ार की वृद्धि कर दी जा रही है। ये कहाँ से सही है और स्टूडेंट्स इतना फीस कहाँ से वहन कर पाएंगे? तो इसको लेकर लगातार मैसेज आ रहा था, सर यूट्यूब पे वीडियो बनाइए ताकि जितने भी कैंडिडेट्स अपना अलॉट करवा रहे हैं कॉलेज और एडमिशन कराने की चाह रखते हैं बीबीएमकेयू विनोद बिहारी महतो कोयलांचल यूनिवर्सिटी धनबाद के अंतर्गत कॉलेजों में, धनबाद और बोकारो में इसके कॉलेजेज हैं यूनिवर्सिटी के, तो वो पहले से चेत जाएं और अलॉटमेंट कराने से पहले या अलॉटमेंट कराने के बाद सभी नीचे व्हाट्सअप नंबर कमेंट करें और व्हाट्सअप ग्रुप में जुड़ जाएं। कुछ लोग व्हाट्सअप ग्रुप बना लेंगे कोई, और सभी अपना व्हाट्सअप नंबर पहले कमेंट करें, व्हाट्सअप ग्रुप में बनवा दूंगा और वहाँ पे सभी अपने बातें कर लें और यूनिवर्सिटी में पहुँचें और शांतिपूर्ण और कानूनी ढंग से, और कोई उग्र आंदोलन अभी नहीं करना है, शांतिपूर्ण ढंग से अपनी बातों को रखना है लेकिन मजबूती से, और यूनिवर्सिटी में पहुंचना है, कुलपति से मिलना है, पत्र लिखना है और प्रिंसिपल से भी मिलना है। और साथ ही इसको लेकर रघुवर दास माननीय मुख्यमंत्री जी को भी ट्वीट करना है कि इस तरह से वृद्धि नहीं चलेगी और स्टूडेंट्स इतना पैसा कहाँ से खर्च सकेंगे। और इनका ये आ, कमेंट बॉक्स में आप अपना व्हाट्सअप नंबर दे के बना लें ग्रुप, और बहुत ज़रूरी है और सभी यूनिवर्सिटी पहुँचें, यूनिवर्सिटी के कुलपति से मिलने का प्रयास करें और मिलें ही, और जब तक नहीं मिल रहे हैं वहाँ पर धरना दे दें, पत्र लिख के अनशन करना, जो भी करना पड़े, जिस तरह से भी चरणबद्ध तरीके से आंदोलन, पहले पत्र लिखकर कुलपति से आवेदन करें, अनुरोध करें, नहीं होगा तो फिर अनशन धरना प्रदर्शन करने की प्रक्रिया की जाएगी, क्योंकि साठ साठ हज़ार की वृद्धि ये कहीं से कोई तुक नहीं है, ऐसा कोई बनता नहीं है कि काउंसलिंग करवाने के बाद साठ हज़ार की वृद्धि कर दी जाए। नीचे देखते हैं न्यूज़पेपर में क्या खबर है। विनोद बिहारी महतो कोयलांचल विश्वविद्यालय की सिंडिकेट ने अंगीभूत कॉलेजों में संचालित बीएड कोर्स की फीस में साठ हज़ार रुपये की वृद्धि करने का निर्णय लिया है। दो हज़ार उन्नीस इक्कीस में नामांकन लेने वाले छात्र छात्राओं को अब डेढ़ लाख रुपये कोर्स फीस लगेगा। हालांकि एस सी एस टी छात्र छात्राओं को वन पॉइंट फोर यानी कि एक लाख चालीस हज़ार रुपये। इसके साथ सिंडिकेट ने प्राइवेट बीएड कॉलेजों के लिए डेढ़ लाख रुपये का फीस स्ट्रक्चर तय कर दिया है। प्राइवेट और सरकारी सबकी सेम हो जाएगी, और सरकारी और प्राइवेट की ये कहाँ से सही है? इसके डेढ़ लाख रुपए तय कर दिया। अब कोई भी प्राइवेट कॉलेज इससे अधिक फीस नहीं ले सकता है। अरे लेगा भी क्या, डेढ़ लाख रुपये तो तय आपने कर ही दिया, उससे अधिक कहाँ से लेगा, जान मारेगा कैंडिडेट्स का।
अगर इससे अधिक फीस ले की शिकायत मिले तो विश्वविद्यालय कॉलेज की संबद्धता तक रद्द कर सकता है, कुछ नहीं करेगा। यहाँ पे फीस तो एक बार में लेता नहीं है तो डेढ़ लाख, और फिर तरह तरह से प्राइवेट कॉलेज से पैसे लेते हैं टूर के नाम पर, प्रैक्टिकल के नाम पर। यह निर्णय विश्वविद्यालय के पांचवीं सिंडिकेट की गुरुवार को हुई बैठक में लिया गया। अध्यक्षता कुलपति प्रोफेसर अंजनी कुमार श्रीवास्तव ने की। बैठक में प्रति कुलपति doctor A K Mahato, registrar colonel M K Singh, doctor Meena Srivastava, D S W doctor L B Singh, dean social science doctor S K L Das फलना चिलना उपस्थित थे। इन फैसले इस फैसले के साथ सिंडिकेट ने पिछले निर्णयों की संपुष्टि की, साथ ही यूजी कोर्स एडमिशन के लिए एडमिशन कमेटी के निर्णय, यूनिफॉर्म फीस। विश्वविद्यालय ने फीस बढ़ाने के लिए आधार पटना हाईकोर्ट के एक आदेश को बनाया है। इसमें इस आदेश में पटना हाईकोर्ट बीएड के फीस की अधिकतम सीमा डेढ़ लाख रुपए कर दिया। इसी आदेश के आधार पर राज्य के अन्य विश्वविद्यालयों में संचालित बीएड कोर्स की फीस पहले ही डेढ़ लाख रुपए कर दी गई थी। राज्य के अन्य विश्वविद्यालय कहाँ डेढ़ लाख तो कहीं की नहीं गई है। बीएड शिक्षकों का वेतन बढ़ा। शिक्षकों का वेतन कितना बढ़ेगा? दस हज़ार रुपये। और शिक्षक कितने हैं? सोलह, तो कितना? एक लाख साठ हज़ार रुपये होते हैं। और साठ हज़ार रुपये तो आप एक एक कैंडिडेट से वसूल रहे हो, ये कहाँ से मनमानी है? शिक्षकों के वेतन में दस हज़ार की वृद्धि हो रही है, पाँच हज़ार की वृद्धि हो रही है आदेशपाल के लिए, दो हज़ार के लिए वृद्धि हो रही है, चौदह हज़ार रुपये के जगह पाँच हज़ार उन्नीस हज़ार पाँच सौ वेतन मिलेगा शिक्षकेतर कर्मचारियों को, यानी कि पाँच हज़ार रुपये की वृद्धि हुई यहाँ पे। आदेशपाल को अब नौ हज़ार की जगह तेरह हज़ार, चार हज़ार रुपये बढ़ेगा। और इतना सारा फीस हर एक स्टूडेंट से साठ हज़ार रुपया इकट्ठा किया जाएगा। बताइए कहाँ तक सही है? तो आप लोग के लिए है, आप लोग इस बात को लड़ाई लड़ें, अपनी हक को लें। आप लोग को एडमिशन कराना है, ये आपकी चीज़ है, आप कमेंट बॉक्स में करें जैसा करना चाहते हैं, जिस तरह से आंदोलन करना चाहते हैं। बस मैंने यूट्यूब पे एक प्लेटफॉर्म दिया है ताकि आप सबको हेल्प हो, बी बी एम के यू और साथ ही अन्य यूनिवर्सिटी कॉलेज में भी देखिए कहाँ तक क्या फीस बढ़ता है, क्या प्रोसेस होता है। अभी तो सारा काउंसलिंग भी नहीं हो पाया है, एडमिशन होने के बाद ही सभी कॉलेजों की मनमानी है। आंदोलन करना होगा, मुख्यमंत्री के पास बात रखनी होगी, डीएम के पास पहुंचना होगा, वाइस चांसलर के पास पहुंचना होगा, और अंत में माननीय राज्यपाल महोदय जो कि पर कुलाधिपति होते हैं, कुलपतियों के भी हेड होते हैं, उनके पास बात को पहुंचानी होगी, तभी कुछ काम हो सकता है। इस तरह से लगातार अपडेट देते रहेंगे पल पल को बीएड कॉलेज के संबंधित। तो आप हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर बेल आइकन को प्रेस कर लें, वीडियो को लाइक करें, दोस्तों के साथ शेयर करें। और हाँ, गवर्नमेंट कॉलेजों में भी मनमानी किया जा रहा है, एंटी रैगिंग को लेकर मजिस्ट्रेट का साइन खोजा जा रहा है, जबकि मजिस्ट्रेट साइन नहीं करना चाह रहे हैं। तरह तरह से परेशान किया जा रहा है छात्रों को। तो अब आपकी बारी है। Thanks for watching this video.